आज हर एक तीसरे व्यक्ति को पेट की समस्या इंडाइजेशन गैस्टिक प्रॉलम नेबल डिस्प्लेस्मेंट और इन सारी प्रॉलम्स की वज़े से कही न कहीं डिप्रेशन और एंजाइटी जैसी समस्या होती है लेकिन अगर किसी विव्यक्ति को यह सारे सिंटम्स सुनने के बाद हम लोग अगर यह बोने कि क्या आपने कभी नाभी चेक की है ग्या तो वो लोग भी नाभी पर कभी भी ध्यान नहीं देते और इन सारी समस्याओं का सबसे मुख्य कारण जो है वो कई न नहीं नापी होती है तो आज इस वीडियो में मैं आपको चार तरीके बताऊंगा जिससे आप नापी को चेक करना सीख सकते हैं और चार वो आसान तरीके जिसकों की कोई भी बंदा अगर एक बार भी देखे तो वो बहुत आसानी से सीख सकते हैं कि देखे सबसे पहले हम नापी जब चेक करते हैं तो कभी भी यह गलती नहीं करने चाहिए कि एक अउठे से एक उंगली से इस तरीके से आप नापी जो चेहता है अब हातों से जब नापी चेक करते हैं तो सारी की सारी लाइने देखें सारी लाइने जो है वो बिल्कुल एक्वल होनी चाहिए ऐसे जब आप यह हातों से चेक करेंगे तो सबसे पहले नीचे वाली लाइन यानि हतेली की तरफ वाली लाइन जो है वो मिलानी है इस तरीके से दो तीसरा जो तरीका है वो है पैर के अंगूठों से नाभी को चेक करना है पैर के अंगूठों पर सामानेते हर एक व्यक्ति के इधर एक कट का निसान होता है यानि ऐसे कट टाइप लगा हुआ होता है उसको एक्वल करना है एक्वल रखना है बहुत सारे लोग जो है वो तो अंगूठे की हाइट से नाभी को चेक करते हैं, ऐसा नहीं है, कि आप अंगूठे की हाइट से नाभी को चेक करके, समझ पाएंगे नाभी अपसेट है या नहीं है, क्योंकि ये आपका एक manufacturing पार्ट है, जो छोटा बड़ा हो सकता है, और हर एक व्यक्ति का पैर वो, नाभी को चेक करें, रस्सी से जब नाभी चेक करते हैं, तो एक रस्सी पर ऐसे गांठ बागने के बाद इस तरीके से आप नाभी पर रखो, और ये गांठ जो है, ये प्रॉपर एकदम निपल के उपर आना चाहिए, ये आप देख रहे हैं, ये, बिल्कुल सेम ये, जब इस तरीके से proper एकडम equal आईगी तो आप कह सकते हो कि नाबी जो है वो set है और अगर ये distance जो है ये अगर ऐसे आ रहा है और ये ऐसे आ रहा है तो आपकी नाबी अपैट है झाल झाल